Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys Google Analytics 4 के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Retention Report. गाइस हम लोग समझने वाले हैं कि आखिर Retention Reports के अंदर हमें कौन-कौन से ऑप्शन दिखते हैं और हमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन दिखती है। सो गाइस यहाँ से हम लोग सीधे आ जाते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर लाइफ साइकिल के अंदर हमें एक्विजिशन, इंगेजमेंट, मोनेटाइजेशन और रिटेंशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन या रिपोर्ट्स हम लोग कहें हमें देखने को मिलती हैं। हम लोगों ने बात करी हुई है पहले एक्विजिशन की, इंगेजमेंट की, मोनेटाइजेशन में अभी के लिए थोड़ा सा रोक रहा हूं क्योंकि सबसे पहले हम लोग रिटेंशन समझ लेते हैं, क्योंकि monetization is basically related to कि आपकी वेबसाइट के ऊपर क्या परचेजेस हो रहे हैं या आपकी कोई अगर ऐप है तो इन ऐप क्या परचेजेस हो रहे हैं, तो उन सारी चीज़ों से रिलेटेड ये रिपोर्ट है, ट्रांजैक्शन से रिलेटेड ये रिपोर्ट है। तो अगर आपकी कोई नॉर्मल वेबसाइट है जिसके ऊपर मोनेटाइजेशन का कोई ऑप्शन नहीं, कहने का मतलब है जिस पे आप कोई प्रोडक्ट या सर्विस नहीं बेच रहे हैं या आपकी कोई ई कॉमर्स वेबसाइट नहीं है, आपकी कोई ऐसी ऐप नहीं है जिसके ऊपर आप कुछ बेच रहे हैं, फाइन, मतलब वहां से अगर आप कुछ मोनेटाइज नहीं कर रहे हैं तो उस पर्टिकुलर केस में बहुत ज्यादा हम लोग मोनेटाइजेशन रिपोर्ट को नहीं देखते हैं, राइट। तो गाइस सीधे आ जाते हैं हम लोग रिटेंशन वाली रिपोर्ट के ऊपर। अब गाइस रिटेंशन का सबसे पहले मतलब समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये जो रिपोर्ट दी हुई है, जो ओवरऑल रिपोर्ट हमें यहाँ पर दी हुई है जिसमें बहुत सारे हमें यहाँ पर कार्ड्स दिख रहे हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन दिख रही है, इसमें रिटेंशन का एक्चुअली मतलब क्या होता है और ओवरऑल हम लोग किस चीज को स्टडी कर रहे हैं। तो गाइज लेट्स से कि हमने एक पर्टिकुलर यूजर को एक्वायर किया, हमारी वेबसाइट के ऊपर हमने उसको एक्वायर किया, अब वो बार-बार हमारी वेबसाइट के ऊपर आ रहा है या नहीं आ रहा है, या बार-बार हमारे प्रोडक्ट्स को ले रहा है या नहीं ले रहा है, या बार-बार हमारे ब्लॉग के ऊपर आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर हमें इन सारी चीज़ों को स्टडी करना है, मतलब जो हमारी वेबसाइट की रिटेनिंग पावर है, अगर हमें उसको स्टडी करना है कि हमारी वेबसाइट जो भी नए यूजर्स आते हैं उनको रिटेन कर पा रही या नहीं कर पा रही, अगर इन सारी चीज़ों को स्टडी करना है तो हमें बेसिकली रिटेंशन वाली रिपोर्ट को देखना होता है। तो अगर हम मोटे-मोटे तौर पे बात करें तो Retention Report हमें यह बताती है कि नए यूजर्स कितने आए और उनमें से जो हमारे रिटर्निंग यूजर्स थे वो कितने थे और जो रिटर्निंग यूजर्स हैं उनकी परफॉर्मेंस किस तरीके से है, फाइन। तो इन सारी चीजों को जो Retention Report है हमें बताती है। तो यहां पर हम लोग एक एक करके चीजें देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर टाइम फ्रेम देख लेते हैं। लास्ट 28 डेज यहाँ पर सेलेक्टेड हैं, तो मैं इसको एक बार के लिए लास्ट 7 डेज करके अप्लाई कर देता हूँ ताकि डेटा थोड़ी सी क्लियर हो और आपको चीजें ठीक से समझ में आ जाएं। तो गाइस यहाँ पर इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर जो यूजर्स एक्वायर हुए हैं, जो नए यूजर्स आए हैं वो 19,000 आए हैं और इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बीच में जो रिटर्निंग यूजर्स हैं इनमें से वो हैं हमारे लगभग 5700 यूजर्स, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली 5700, ठीक है। तो ये हमें ग्राफ दिख रहा है, ठीक है, कि किस दिन हमें कितने यूजर्स मिले और ओवरऑल इस टाइम पीरियड के बीच में कितने हमारे रिटर्निंग यूजर्स थे। यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको न्यू यूजर्स दिख रहे हैं और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो ये हमें रिटर्निंग यूजर्स दिख रहे हैं कि इस दिन हमारे कितने रिटर्निंग यूजर्स आए आ, 3 अक्टूबर को, ठीक है। और वहीं पर अगर हम देखना चाहें 3 अक्टूबर को न्यू यूजर्स 1941 थे, रिटर्निंग यूजर्स अगर आप देखो तो तीन सौ 15 थे, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले कार्ड के ऊपर आते हैं। यहां पर आप देख रहे हो user retention by cohort, right. अब कोहर्ट का मतलब क्या होता है गाइस? कोहर्ट का मतलब होता है ग्रुप। मान के चलते हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बीच में जितने भी लोग आए, हम मान लेंगे कि वो एक ग्रुप ऑफ पीपल है, वो एक जैसी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उनको रखते हैं। That is basically called as cohort. तो अगर कोहर्ट का आप मतलब समझना चाहें तो सिंपल सा मतलब यही है कि एक हफ्ते में लेट से अगर हमारे पास 10 यूजर्स आए तो ये ग्रुप हो गया, 10 यूजर्स का एक ग्रुप हो गया, हम बोलेंगे कि ये एक कोहर्ट है, ठीक है। तो इसी चीज को हम लोग बेसिकली कोहर्ट बोलते हैं, फाइन। तो यूजर रिटेंशन बाय कोहर्ट, इसका क्या मतलब है और ये जो आपको इंफॉर्मेशन यहां पर दिख रही है इसका क्या मतलब है, हम लोग क्लियरली समझने की कोशिश करते हैं। देखो यहां पर जो रिपोर्ट है वो 27 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर तक है, तो ये बात तो हमें समझ में आती है। यहां पर देखोगे 27 सितंबर है और यहां पर आप देखोगे 3 अक्टूबर है, ठीक है। तो ये इतने दिनों की हमारे पास रिपोर्ट है। अब हम यहां पर आते हैं तो देखो इसमें हमें हाईलाइट होकर दिख रहा है कि मंडे 27 सितंबर और डे 1 6%। इसका मतलब यह है कि जो भी लोग 26 तारीख को हमारी वेबसाइट के ऊपर आए हैं या जो भी ये प्रॉपर्टी है, जितने भी लोग 26 तारीख को हमारी वेबसाइट के ऊपर आए हैं उनमें से 6% लोग नेक्स्ट डे वापस आए हैं। That is user retention. 6% लोग वापस आए। तो लेट से 26 सितंबर को अगर हमारी वेबसाइट के ऊपर 10 यूजर्स आए हैं तो 6 यूजर्स अगले दिन जो है वो वापस आए हैं, दैट इज डे 1, ठीक है। और अगर हम बात करें 27 तारीख की यहीं पर, तो 26 तारीख को जितने यूजर्स आए उनमें से 27 तारीख को 6% रिटर्न हुए हैं। और उसके बाद डे 7 की बात करें तो कोई भी यूजर डे 7 पे नहीं पहुंचा, यहां पर 0% रहे, जैसे यहां पर आप देख रहे हो 0% डे 7 पर आए। वहीं पर हम अगर यहां पर आ जाएं, लेट से यहां पर हम लोग 30 सितंबर की डेटा देख रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि 29 सितंबर को जितने भी लोग आए हैं उनमें से नेक्स्ट डे जो यूजर रिटेन हुए हैं या वापस आए हैं वो बेसिकली हमारे 8% यूजर्स जो हैं वो वापस आए। तो 29 तारीख को जो भी यूजर्स आए हैं उनमें से 30 तारीख को हम लोग इतने यूजर्स को रिटेन कर पा रहे हैं। तो यहां पर कोहर्ट की स्टडी हो रही। क्यों कोहर्ट की स्टडी हो रही? क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं कि 29 तारीख को ओवरऑल जो यूजर्स आए थे उनके ग्रुप को एज अ हम लोग कोहर्ट ले रहे हैं, फाइन। तो यहां पर 29 को जो लोग आए उन, उनमें से 30 को जो है वो 8% लोग जो है वो रिटर्न हुए और 29 को जो यूजर्स आए वो 7 दिनों बाद 0%, मतलब 7 डे, 29 के बाद जो भी 7 डे के बाद डेट होगी उस डेट को 0% जो यूजर्स हैं उनमें से रिटेन हुए। तो हम एक्चुअली इससे ये समझने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअली कितने यूजर्स जो हैं वो ओवर द टाइम रिटेन हो रहे हैं। तो गाइस यहां से हमें ये पता चलता है कि हमारी वेबसाइट की रिटेंशन पावर है या नहीं है, जो भी हमारी प्रॉपर्टी है उसकी रिटेंशन पावर है या नहीं। जैसे कि रिपोर्ट भी बताती है, तो ये एक्चुअली हमें रिटेंशन के बारे में बताता है, फाइन। उसके बाद यहां पर हम लोग आ जाएं तो user engagement by cohort, right. तो जो लोग 26 तारीख को हमारी वेबसाइट के ऊपर आए वो वापस 27 तारीख को आकर, मतलब नेक्स्ट डे, ठीक है, नेक्स्ट डे वो कितना जो है यूजर एंगेजमेंट कर रहा है ऑन एन एवरेज, ठीक है। तो 1 मिनट 40 सेकंड का और जो लोग 26 तारीख को आए वो 7 दिनों के बाद जो सातवां दिन होता है उस दिन वो कितना यूजर इंगेजमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हो जितने भी यूजर आए वो 7 दिन के बाद तक ना बिल्कुल गायब हो जा रहे हैं, वो रिटेन होके नहीं रह रहे हैं। और जब रिटेन होके नहीं रह रहे हैं तो यूजर इंगेजमेंट कैसे करेंगे। जैसे यहां पर भी अगर हम लोग देखें, ये डेट हम लोगों ने पकड़ी थी 27 तारीख, यहां पर भी डेट 27 को पकड़ लेते हैं। अब 27 पे डे 7 पर जब यूजर ही नहीं आया तो वहां पर एवरेज इंगेजमेंट वो क्या करेगा, कोई इंगेजमेंट ही नहीं करेगा जब यूजर ही नहीं आया। तो वही चीज यहां पर भी है, जब यूजर ही नहीं आया तो वो इंगेजमेंट क्या करेगा, ठीक है। क्लियर हुई बात। अब यहां पर आ जाते हैं, that is basically user retention. User retention का मतलब ये होता है, यहां पर सबसे पहले देख लो लिखा हुआ है लास्ट 42 डेज एंडिंग अक्टूबर 3, ठीक है। कह रहा है कि अक्टूबर 3 को सबसे आखिरी दिन होगा, ठीक है, और ये अक्टूबर 3 से पहले वाले दिन है। अगर यहां देखोगे 2 अक्टूबर की बात हो रही है, फिर यहां पर हम देखेंगे 1 अक्टूबर की बात हो रही है, ये सारे डेज की हमारे बात हो रही है, फाइन। तो अगर हम पीछे आ जाएं 3 अक्टूबर से कितने दिन पीछे, 41 दिन पीछे। अगर हम लोग 41 दिन पीछे आ जाएं तो उस दिन जितने भी यूजर्स थे, हम मान लेते हैं वो यूजर्स 100% थे, लेट से 100 यूजर्स आए तो हमने कहा 100% यूजर्स आए। अब उनमें से कितने कितने यूजर्स ओवर द टाइम हमारे पास रह रहे हैं और कितने यूजर्स हमारे पास बाहर निकलते जा रहे हैं। तो जो डे 0 पर, मतलब आज से 41 दिन पहले जो भी यूजर्स हमारे पास आए, हम क्या देख रहे हैं कि नेक्स्ट डे जो ना उसमें से केवल 5.4% आ रहे हैं। उसके बाद डे 2 पे इन यूजर्स में से केवल इतने परसेंट यूजर आ रहे हैं। तो हमें क्या पता चल रहा है कि जो यूजर हमने 41 दिन पहले एक्वायर किए थे वो यूजर हमारे पास ओवर द टाइम किस तरीके से रिटेन होके रह रहे हैं, ये सारी हमें इंफॉर्मेशन यहां पर इस पर्टिकुलर कार्ड के अंदर पता चलती है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें, यहां पर आप देख रहे हो यूजर इंगेजमेंट हमें पता चल रहा है। तो गाइज यहां पर जो यूजर इंगेजमेंट आप देखो लास्ट 42 डेज का है, ठीक है, एंडिंग अक्टूबर 3। तो यहां पर भी हमें ये रिपोर्ट एक्चुअली पता चलती है कि आज अगर 3 अक्टूबर है तो 3 अक्टूबर से 41 दिन पहले जो हमने यूजर्स एक्वायर किए थे वो यूजर्स ओवर द टाइम, जैसे 41 दिन पहले जो यूजर्स एक्वायर किए थे उनमें से अब जो अगले दिन आए उनका कितना जो है एवरेज इंगेजमेंट टाइम था, उसके बाद जो यूजर्स आए उनका नेक्स्ट डे मतलब, ठीक है, उसी यूजर्स में से जो ओवरऑल यूजर्स थे उनका कितना एवरेज इंगेजमेंट टाइम है। उस तरीके से जो हमें यहाँ पर फर्स्ट डे यूजर्स जो हमने अचीव किए थे ओवरऑल, उनमें से जो 20वें दिन यूजर्स हमारे पास आए हैं रिटर्निंग यूजर्स, ये सारी डेटा रिटर्निंग यूजर्स की, यहाँ न्यू यूजर कुछ भी नहीं है। रिटर्निंग यूजर जो 20वें दिन आए हैं उन्हीं में से, ठीक है, उन्होंने जो एवरेज इंगेजमेंट का टाइम है उनका वो 3 मिनट 21 सेकेंड, राइट। और ये सारी इंफॉर्मेशन मोटे-मोटे तौर पे हमें जो रिटेंशन है वही समझा रही है कि एक्चुअली यूजर्स किस तरीके से रिटेन हो रहे हैं हमारी वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पर जो ये लाइफ टाइम वैल्यू, ये एक्चुअली यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट 128 डेज की है, ठीक है। तो एंडिंग 3 अक्टूबर जो भी हम नए यूजर्स को एक्वायर कर रहे हैं, फाइन, जैसे भी हमने किसी दिन नए यूजर्स को एक्वायर किया तो वो अपने चौथे दिन लगभग कितना रेवेन्यू जो है वो जनरेट करते हैं, उनमें से जो हमारे पास लेट से छठवें दिन जो वापस आए यूजर्स, नए यूजर्स जो हमने एक्वायर किए थे, उनकी जो लाइफ टाइम वैल्यू है, मतलब उनसे हम कितना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, वो इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर मिलती है। तो अगर हम लोग Retention Report की बात करें तो बेसिकली जो नए यूजर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर आए हैं उनमें से हम कितने यूजर्स को रिटेन कर पा रहे हैं। तो guys this is basically the retention report. बाकी बहुत सारी कोहर्ट एनालिसिस, कोहर्ट एक्सप्लोर करने की बहुत सारी जो है यहाँ पर हमें चीजें देखने को मिलेंगी जिसको हम आने वाले टाइम में डिस्कस करेंगे। बट एक्चुअली ओवरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से एक्चुअली हमें पता होना चाहिए यहाँ जो रिटेंशन वाला, अ, सेक्शन दिया हुआ है इसका मतलब क्या होता है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.